प्रिय दोस्तों, मैं आज सोशल मीडिया के माध्यम से आप सबों के समक्ष अपनी कुछ बात रखना चाहता हूँ। आप तो सब जानते ही होंगे कि मैं एक बिहार के प्रतिष्ठित राजनीतिक परिवार से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरे पिताजी स्वर्गीय महावीर चौधरी कई सालों तक विधायक और मंत्री बनकर बिहार की भरपूर सेवा की है। उनका पूरा राजनीतिक करियर बेदाग, निस्वार्थ और बेहद गरिमामयी रहा है। मैंने राजनीति का ककहरा भी उन्हीं से ग्रहण किया है। मैं भले ही एक दलित घराने से संबंध रखता हूँ, लेकिन मुझे ये मानने में कोई गुरेज नहीं है कि किसी दूर गांव में रहने वाले एक आम दलित परिवार के युवक से मुझे ज़्यादा अवसर मिले हैं। उनसे मैंने अवसरों का फ़ायदा भी उठाया और उच्च शिक्षा हासिल की। मैं चाहता तो उच्च शिक्षा हासिल करने के बाद किसी भी क्षेत्र में बढ़िया करियर बना सकता था, लेकिन मेरा मन हृदय इसी बिहार में, इसी मिट्टी में रमा रहता था। इसलिए मैंने राजनीति को ही जनसेवा का माध्यम समझा और आप लोगों की सेवा में पूरे तन मन और हृदय से जुट गया। राजनीति में निसंदेह मुझे अपने पिता की बनी निस्वार्थ छवि का फायदा मिला और जनता की सेवा करने का अवसर प्राप्त हुआ। पर पिछले कई सालों से मैं राजनीति में खासा सक्रिय हूँ। कई राजनीतिक उठापटक का सामना भी किया है। सदन की बैठकों से लेकर पार्टी की बैठकों में जन समस्याओं से लेकर हमेशा मुखर रहा हूँ। क्षेत्र से लेकर राज्य के दौरे में मैं हमेशा जन समस्याओं को नज़दीक से देखने और समझने की कोशिश करता रहा हूँ। मुझे जनता के बीच रहना बहुत अच्छा लगता है और अक्सर चाहता हूँ कि जनता के दुख दर्द में शामिल होने का कोई मौका ना छोड़ूं। एक मंत्री के रूप में और एक जनप्रतिनिधि के रूप में मैं हमेशा जनता की समस्याओं को उच्च प्राथमिकता के आधार पर निदान करने की कोशिश करता रहा हूँ। एक जनप्रतिनिधि के जीवन में कई उतार चढ़ाव भी आते हैं। जैसे कि हम अगर सत्ता में रहते हैं तो हमारे पास मिलने जुलने वालों का तांता लगा रहता है, और वही जब एक जनप्रतिनिधि सत्ता से बाहर हो जाता है तो उसे काफ़ी अकेलापन महसूस होता है। एक जनप्रतिनिधि को इन सबों में संतुलन बनाकर चलना होता है। इसके अलावा एक ऐसा दबाव होता है जिसे तकरीबन हर जनप्रतिनिधि को दो चार होना पड़ता है। जैसे सत्ता में रहने के दौरान हमारे पास सैकड़ों ऐसे लोग भी आते हैं जिनका काम हो पाना संभव नहीं होता है या कुछ अपरिहार्य कारणों से संभव नहीं होता। उसमें कई लोग वोटर भी होते हैं, हमारे समर्थक भी होते हैं और इनमें कुछ लोग नकारात्मक प्रचार भी करते हैं। ऐसे में एक जनप्रतिनिधि को नकारात्मक प्रचार से भी लगातार जूझते हुए बेहद सहनशील बने रहना होता है। आम लोगों को भी जनप्रतिनिधियों की इन भावनाओं का सम्मान करना चाहिए। फिर भी एक जनप्रतिनिधि के रूप में हमें हमेशा विनम्र होना चाहिए। हमारे दरवाजे हमेशा आम लोगों के लिए खुले होने चाहिए। जनता को कभी ये महसूस नहीं होना चाहिए कि हमारे और उनके बीच कोई बड़ी दीवार है।
जो उन्हें हमें अपनी समस्याएं बताने में बाधक बनती है। दोस्तों, अपने बहुमूल्य राय अवश्य बताएं और जल्द ही मैं विभिन्न मुद्दों पर अपने विचार facebook पे इसी तरह लिखता रहूंगा। सोशल मीडिया के माध्यम से मैं आपसे इसी तरह अपनी भावनाएं शेयर करता रहूंगा, आपसे जुड़ा रहूंगा। और एक बात और मैं बताना चाहता हूं आप लोगों को, चुनाव आयोग ने बिहार की अररिया लोकसभा सीट के साथ साथ जहानाबाद एवं भभुआ विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव के तारीखों की घोषणा कर दी है। इन तीनों ही सीटों पर वहां के जनप्रतिनिधियों के आकस्मिक निधन के कारण उपचुनाव कराए जा रहे हैं। चुनाव की तारीख 11 मार्च है इसी साल 2018 में। सोशल मीडिया के इस मंच के माध्यम से हम इन चुनाव के क्षेत्र में मतदाताओं से ये अपील करते हैं कि आप लोग एक सुयोग्य एवं कर्मठ जनप्रतिनिधि का चुनाव करें जो अपने क्षेत्र की समस्याओं को मजबूती से सदन में उठाने के साथ साथ आपके सुख दुख में भी हिस्सेदार बने। धन्यवाद। आपका अशोक चौधरी।